हेलो ब्रेंट्स गुड आफ्टर नून कैसे हैं आप साथियों बहुत से भाई बंध हैं माताएं बहने हैं जो कि बरसों से नीद की गोलियां खा रहे हैं नीद लाने के लिए लेकिन अब इस्थिती ऐसी हो गई कि दिन प्रदिन नीन की गोलियों का पावर बढ़ाना पढ़ संख्या पढ़ानी पढ़ रही है यह बहुत से भाई बंध हैं कि जिनको नीद की गोलियां भी खाने से नीद नहीं आ रही है अगर जो आपने बहुत सारी दवाईया कर रखी है कोई आराम नहीं है तो किसी रिजिस्टर्ड होमियोपैतिक चिकित्सक्र के पर अमर्स के अं सब्सक्राइब करता है दिन में आप सो लेते हैं लेकिन रात में जैसे एक से दो बजता है खुटका पड़ जाता खट से होता नीद खुल जाते फिर पुरी रात आप स्वेम भी परेशान होते और बच्चों को परिवार के इन सदस्यों को बुला बुला के बैठा बैठा क करते हैं तो उसी समय मित्रों आपको ध्यान देना चाहिए कि उस समय तुरंत आप जो है जब नीद खुल जा रही तो उठकर के बैढ़िए आप तोईलेट होकर के फ्रेश होकर के थोड़ी देर आप योगा करिए और मित्रों अगर जो ऐसे समय पे आपके बार-बार बिच को फला टाइम पे एक सेशन की बात होकर के आ रही है तो देखने को मिल रहे हैं यह कहले कि आप भविस्य वक्ता हो गएं बता रहे हैं अपने बच्चों को बुला करके रात के दो बज़े कि हम मंगलवार को वारा बज़े दो बज़े मर जाएंगे तो ऐसे कंडिशन समित् तो आपको आरसे इंकम अलबॉम का प्रियोग करना चाहिए अगर जो किसी गैस्टिक कंप्लेंस के वज़े से आपको कब जहें आप चन है लीवर कंप्लेंस से ब्लोटिंग है और उसके वज़े से नीद नहीं आ रहा है तो साम के समय में लाइको पोटियम और रात में सोते समय मित्रों अगर जो नक्स वोमिका का प्रियोग किया जाए तो बड़ा अच्छा रेस्पॉंस आएगा साथियों चेंजिंग आफ मोट्स या फ्लट्स आप मूट्स भी दाइडिया जिए दोस्तों हमेशा आपके जो है ख्यालाद बदलते जा रहे हैं थौट्स बदलते जानेक प्रकार के सपने आ रहे हैं यह कहलें आखें बंद हैं लेकिन दिमाग चल लोगों से इमेजनरी कल करते जो है बाद कर रहे हैं यू कहले कि कलपनाओं ने एक नए इंसान को जनम देर रिखा है यह और कंट्रा डिक्सन के वजे से आपका नीद भंग हो जा रहा है प टिपकल स्टेज होता है यहां पर मित्रों आपको इगनेसिया के बारे में सोचना चाहिए इगनेसिया बड़ा अच्छा काम करती है और साथ ही साथ मरीज को पैसी फ्लोरा यहां दोस्तों पैसी फ्लोरा बहुत अच्छा रेस्पांस करता है अगर जो आपने बहुत ज्यादा नसीली इमादक पदार्थों को खा रखा है भांग धतूरा गाजा लेते लेते एडिक्सन करते करते अब आप एक ऐसे स्टेज में पहुंच गये हैं कि हर वक्त नसे में रहते हैं लेकिन नीद नहीं आती है तो ऐसे कंडिशन समित्रों कॉप्या बहुत अच्छा रेस्पांस करता है किसी बच्चे का दांत निकल लाए डेंटल पेन के वज़े से या प्रोस्टेट बढ़ने के वज़े से बार-बार पिसाब होने के वज़े से अगर जो बच्चों में इसी दिक्कत आ रही नीद ना आने की तो मित्रों कैमों मिला बहुत अच्छा काम करता है अपना ध्यान लख किसने की जरूरत नहीं है किसी से अगर जो सत्रू बहुत ज्यादा बलवान है तब भी नीद नहीं आती है याज लिया गया करजा बहुत ज्यादा है तब भी नीद नहीं आती है तो मित्रों बेर्थ के उल्जनों में ना फसें मस्त रहें हसना सिर्फ इंसान ने को भगवा में आधाए घंट अपने लिए योगा के लिए कसरा तिक सरसाइच के लिए निकाल नहीं पाता है बेर्थ के उल्जनों टेंसनों में बिल्कुल ना फसे कहीं गवाही वाही देने जा रहे हैं तो भी देख समझ लें कि क्या आप उत्ते मजबूत हैं को लोग चले जाते हैं फैसन में या दोस्ती के चक्र में गवाह दिम बन करके दवता चला वहां से नेचर करके जिस दिन से लवटे हैं तब से लेके आग तक नीद ही नहीं आरे कि होगा क्या तो थोड़ा इन सब नहीं आरही है तो ऐसे लोगों के लिए एंस्ट्रिम क्रूडम बहुत अच्छी दवाह है तो बहुत से लोग हैं किसी को प्यार में किसीको इस नियist van के वज़े से कि यहीं तो अ कतराग और फिर उनको नीद की समस्या दूर हो जाएगी यही विजे भारत क्या हुने तो